जय माता दी। दोस्तों, कैसी चल रही है आपकी ज़िंदगी? कोई उतार चढ़ाव या कोई कष्ट तो नहीं? अगर है तो आज ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। मैं रोज आपको कुछ ऐसे मंत्र या कुछ ऐसे उपाय बताती हूँ जो आपकी ज़िंदगी को हमेशा सही राह देते हैं, आपको अपने प्यार से मिलवाते हैं। अगर कोई आपका रूठ गया है या कोई दूर चला गया है तो इन्हें करके आप अपने दिल की कड़ी उनके साथ दोबारा जोड़ सकते हैं। दोस्तों, वशीकरण में मंत्र और विधि के साथ साथ आपकी भावनाओं और निश्चय का भी बहुत बड़ा रोल होता है। यदि आपके मन में पूर्ण रूप से विश्वास है, पूर्ण रूप से आप वशीकरण करना चाहते हैं तो आपका वशीकरण ज़रूर सफल होता है। यदि आपकी पत्नी आपके कंट्रोल में नहीं है, बिना बात के झगड़ा करती रहती है, आपकी बिल्कुल भी इज्जत नहीं करती, तो आप इस वशीकरण विधि का सहारा ले सकते हैं। तो दोस्तों, आपकी लव लाइफ से या मैरिड लाइफ से जुड़ी कोई भी समस्या है, उन्हें दूर करने के लिए आज मैं लेकर आई हूँ लौंग से वशीकरण की एक सरल सी विधि, जिसे अपनाकर आप बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। ऐसा करके आप अपनी सभी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। दोस्तों, आपने लौंग का प्रयोग अनेक पूजा के कामों में होते हुए देखा होगा। हमारे हिंदू धर्म की अनेक मान्यताओं में लौंग के बेमिसाल गुणों और उपयोगों के बारे में बताया गया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि लौंग का उपयोग वशीकरण के लिए भी किया जाता है? तो चलिए मैं बताती हूँ आपको कि आप केवल तीन लौंग से ही किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको ये करना है कि आपके शरीर के जिस हिस्से में सबसे ज़्यादा पसीना आता है, आपको इन तीनों लौंग को एक लाल कपड़े में डालकर उस स्थान पर रख लेना है। फिर जब आपको लगने लगे कि इन तीन लौंग पर आपके पसीने का अंश आ गया है, तो आपको इन्हें वहाँ से निकालकर धूप में रख देना है। फिर जब लौंग सूख जाए और इन्हें अच्छे से पीस लेना है। अब दोस्तों, जब आप लौंग पीस रहे हैं तो याद रखें, आपको लौंग को पीसते समय एक मंत्र का उच्चारण करना है और ये मंत्र इस प्रकार है: ओम श्री श्री धू धू अमुक सर्व मोहयंतु स्वाहा। दोस्तों, ये मंत्र है और इस मंत्र में जहां मैंने अमुक का प्रयोग किया है, अमुक की जगह आपको उस व्यक्ति का नाम रखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। अमुक की जगह उस व्यक्ति का नाम रख के इस मंत्र का उच्चारण करें। और अब किसी भी प्रकार आपको इस पीसे हुए लौंग को उस व्यक्ति की चाय में या खाने की किसी भी सामग्री में डालकर उसे खिला देना है।
जिसे आप वश में करना चाहते हैं। दोस्तों, इस बात का विशेष रूप से आप ध्यान रखें कि किसी को पता ना चले कि आप किसी पर वशीकरण कर रहे हैं। दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आपको इस विधि के सभी चरण अच्छे से समझ आए होंगे। अगर आपको इस विधि के किसी भी चरण में कोई भी परेशानी हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, आपके जीवन में आने वाली किसी भी प्रकार की समस्या के लिए हम आपके साथ जुड़े हैं और साथ ही आप हमसे डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पर ये हमारा दिया गया नंबर, आप अभी कॉल करें और अभी अपनी समस्याओं का निवारण करवाएं। हम आपकी समस्या को सुनकर उसका उचित हल आपको बताएंगे और गुरुजी द्वारा बताई गई इस विधि को ज़रूर अपनाएं और अपनी समस्या से छुटकारा पाएं। खुशहाल रहे, अपने जीवन को खुशनुमा बनाएं। मैं लेती हूँ आपसे विदा। जय माता दी।